यह जो आपको नीटे दिख रही है बहुत अच्छी जगा यह गाड़ी जाने की जगा नहीं कहीं भी लास्ट पॉइंट है यहीं पर गाड़ियां खड़ी है और इसके आगे जो है गाड़ी जाने के लिए कोई जगा नहीं है तो आप तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं यहां से पानी भर लिये जाए हैं तो गाइस फाइनली हम पहुंच गे हैं धर्म साला और सुवा निकल के दे हम छे वजे के असपास रास्ता काफी खराब होने की वज़े से हमें काफी टाइम लग गया तो बहुत अच्छा लग रहा है और यहां पार्टी और यह पीछे मकलोड गंज में पहुंच गए हैं और यहां पर अभी हम फर्स टाइम आये हैं तो कुछ आइडिया नहीं लग रहा है कि कहां पर रुकना चाहिए तो यह देखिए हमारे दोनों नन्यमने गाड़ी चला रहे हैं यहां पर बैठके और यहां पर अपनी गाड़ी देख रहे हैं और फॉइंलि हम पहुंच गए हैं दरमशाला में तो अभी हमने सोचा कि चलो ब्रेक फास्ट कर लिए जाए और अभी ब्रेक हास्त के लिए हम चाय और मेगे बनाने जा है तो यहां पर हमारी कडाई है यह चोटी सी कडाई है इसमें हम मेगई बनाएंगे लो पकड़ो है तो फर्स्ट टाइम हमारी जो कुकिंग में अभी सिर्फ मेगी बन रही है और पड़ी होगी बैग में और इसको देखो कैसी मस्रक्कत में लगा हुआ है और अभी हमारी साथ में कॉफी बने गी ये चाए बनेगी तो यह हमारा छोटु सा स्लेंडर है तो गाइज यह चोट लंच यह दिनर बनाना होगा तो हम बड़ा स्लेंडर लेकर आए हैं तो फिर हमने जो कुकिंग करनी है तो उसमें करेंगे और एमर्जेंसी के लिए दोनों भी ठीक है कि एक में चावल बना दी दूसरे में सबजी बना दी यहां सामने एक पार्क है जो बोला कि 11 बजे खुलेगा अभी तो साड़े 9 बजे हैं तो तब तक हमने सोचा कि क्यों ना ब्रेकफास्ट कर लिए जाए कि के बोल रहे हैं करो बात दूस नहीं हुई है जैसे घर में था वैसा ही यहां पर कुछ महौल है अभी तो यह चेर्ज जो हमने मंगवाई थी मंगवाई थी हम आपने दोनों के लिए लेकिन बाइडिफाल्ट चोंए चेर्ज आगें मीडियम साइज वाली तो यह दोनों के लिए चेर्ज अच्छी ह मैगी जो बनके त्यार हो गई है तो इंदू अभी मैं कॉफी बनाओं यहां फिर चाय पी योगी पक्का यहां से निकलके हम जाएंगे नड़ी और सुना है बहां पे कार केम्पिंग के लिए अच्छी प्लेसे और बहां पे अगर आप पेड़ केम्पिंग करना चाते हैं तो भो भी हो सकती है इसमें धकन थाली प्लेट्स चमबस बखेर मैं करता हूं इसको पकड़ पर ले अगया है तो मानविक नहीं जो बरतर नीचे गिरा दी है यहां पर अब यहां में दोने पड़ेंगे फिर इनको यूज करेंगे चोटे-चोटे कप लेकर आए थे चाय के और पर नहीं के रहें दो कुछ नीचे बच्चों के साथ ना कैम्पिंग करना हो इतना एजी नहीं होता तो गाइज अभी हमने यहां वे जस्ट ब्रेकफास्ट किया है और चाय पी रहे हैं उसके बाद निकलेंगे नड़ी के लिए में भी बहां पर हम शाम को कार कैम्पिंग करेंगे वहीं पर लंच कम डिनर बनाएंगे हम उपर ही रख दीजिए से उपर ही तो कि मैंने तो मोमोज खाने नहीं है इंतू थोड़ा सा शौंक रखती मोमोज बर्गर पीजा यह सारी चीजने खाने की अभी टाइम हो गया साड़े ग्यारा ब्रेकफास् में लगता है बरतंद होने हैं सारा समान क्लोज करके फिर से गाडी में डालना है उस चीज में बहुत ज्यादा टाइम लग जाते हैं और यहां पर पीछे फैमिली इंज्वाई गर रही है और अब जा रहे हैं हम नड़ी वाकि नहीं जगा जा करना जगा ढूनना बहुत सब्सक्राइब जाते हैं लेकिन जो मज़ा केम्पिंग में आ रहा है ना मतला एक्स प्लेइन नहीं कर सकते लफ्जों में खुद बनाकर खाना और जो नेचर के नजारे ना वा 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 तो गाईज यह नीचे को चला गया धरमशाला के लिए और यूपर को चला गया रोड नड़ी तो अभी देखते हैं वहां का कैसा महौल है सुनने में तो ऐसा ही है कि बहुत अच्छी जगह है और वहां पर जाना चाहिए पस बैसली कैम्पिंग के लिए है तो देखते हैं जाके वाव इजलंदर यहां से 168 किलोमेटर 168 बड़ी तिक्की डर नहीं या वाद है और खड़ी चड़ा आई है यहां मेरे को वीडियो नहीं बनाना चाहिए वैसे गाड़ी पहले गेर में तो गाइस हमारा जो पोटू और चूछी जी है वो पहुंच चुके हैं धर्मशाला नड़ी में और यहां पे ले खूबसूरत बावियों का नजारा और इतने खूबशूरत पेड़ हैं यहां पे हमने सोचा कि थोड़ासा यहां पर धूप सख लेते हैं फिर देखते हैं आगे का रास्ता कैसा है और अभी हमें प्रॉपर लोकेशन तो नहीं मिली है और यहां पे कोई आ पूछता हूं है ना कूछ वाइज वी हम थोड़ा सा आगे जाकर देखते हैं कि गाउं में हमें अच्छी सी जगह मिल जाए श्टे करने के लिए रास्ता कच्छा है यहां पर गाड़ी जलाना बहुत मुश्किल हो रहा है फर्स्ट गेर में जो गाड़ी आगे लेकर जा रहा तो वहां पर देखते हैं अगर टाइमली कहीं पहुंच आते हैं स्टे करने को जगह मिल जाती है तो हम अपना जो लंच कंप डिनर जो है वो बना लेंगे और बच्चे भी सुबह से गाड़ी में है तो यह थोड़ा सा इरिटेट हो गए हैं बहुत मुश्किल हो जाता है ब बड़े बड़े पत्थर हैं बीच में तो मैं यही सोच रहा हूँ कि बापपी साते गाड़ी कैसे चढ़ाएंगे अब पंगा ले तो लिया है बाकी देखते हैं हमारे माइड में आ रहा था कि हम का सामने वाली लुकेशन पर होते ही जो आपको नीचे दिख रही है बहुत अच्छी जगा यह लेकिन हमारी किस्मत में सिर्फ पत्थर पत्थर लिखें देखो यहां पर सारे पत्थर पत्थर है जब से सुबह से चले हुए ता हमें घाली जाने जगह नहीं है कहीं भी यह लाश्ट पॉन्ंट है यही पर घाली झाली एं और इसके लगा कहा है तो ट्राइक करते हैं इस अबेफ यहां पर पार्क हो जाए और यहीं पर हम्टे करें लेकिन एंदू की राय किर लेना जुरूरी है पत्थ्रों के उपर बहुत मजा रहा है चलने का बच्चे भी ना इंज्वाई करेंगे यहां गाड़ी लाने से डर रहा हो हला कि इससे जो पीछे का रास्ता वो ज्यादा खतरनाक है ठीकर मैं सोच रहा है कि चलो क्यों ऐसे नीचे को गाड़ी लेकर आए अंट इससे आगे दिमाग में चल रहा है तो आप लोग के लिए रहा है अच्छा तो यहां पर के काम चल रहा है यह अच्छा अच्छा मैं जगा अच्छी लग रही थी और बहां गाड़ी जानी है नी बहां नीचे चलो लेक दो बच्चे छोटे-छोटे हमारे साथ देर साल के तो उनके साथ मुष्किल होते हैं चलो लेकर आता है और यहां पर यहां पर रात को रुकने के लिए अच्छा नहीं हम वैसे गाड़ी में रुखते हैं सोने-साने के सारा सिस्टमुसी के अंदर है और गाइस य यहां पर जो है कोई गाड़ी कोई वहिकल नहीं जाता है वहिकल आएगा वह यहां तक की आएगा और इससे आगे जो आगे पैदली जाना पड़ेगा तो यह न एक तरह से छोटा सा रेस्टूरेंट है यहां से आप कुछ भी ओर्डर कर सकते हैं खाने के लिए और यह पत्थरों से होते हुए हम नीचे जा रहे हैं जो नीचे चेर्ज लगें चेर्ज और टेवली यहां पर हम बैठ सकते हैं और धूम में सेखते हुए पापा भी थाग गये हैं तो यह देखिए यह रेस्टूरेंट टेवल तो मानविक देख रहा है कि ममा कोल्डिंग खुद कुछ पी रही है और मेरे को भी दे रही है तो इन दूना चुपके से पी रही है कोल्डिंग नीचे छुपा के रखा है हाँ हाँ क्योंकि यह देख Scoda उफनी हमने यहां पे अपना जो है केंप लगा दिया है और अभी हम यहीं पे नाइट अट करेंगे और अभी हमने कि अपना कुछ लंच कम डिनर क्योंकि नहीं करते घर में और यहां पर इंदू कोशिश करी दोनों बच्चों को सुलाने की लेकिन दोनों सब्सक्राइब के साथ थोड़ा सा प्रॉल्म यह हो रहा है कि हमें अच्छे से सेट अप करने नहीं दे रहे हैं क्योंकि इंदू लगी है इनको संभालने में और जैसे आप लोगों को पता कि हमारा फर्स्ट डे केंपिंग का तो experience भी नहीं कि कैसे क्या चीज करनी है और देखो किसना तंग कियो है इसने तो गाइज यहां पर भी खाना बनाने की त्यारी चल पड़ी है मैडम अभी प्याज टमाटर काटना शुरू किया है इंदू क्या बना रही हो भी मैं बनाओंगी क्या बनाओंगी अ हां क्योंकि पता क्या है ना अभी फर्स्ट टाइम है ना बच्चे थोड़ा से जादा तंग कर रहे हैं तो अभी हमने सुचा कि चलो प्लॉव ही बना लें और सबसे बड़ी बात है यहां पर आपी बहुत हैवी हो गया तो मेरी साब से बेस्ट ऑप्शन अभी है यह तो छ हो यारे वह अपना एक्साइटमेंट बता रहा है वाव कर रहा है वाव वाव करे जा रहे है पापको बोर्ण इन दे रहे हैं तो अभी हमने यहीं पर काम चलाना है तब तक हम आपको यहां का कुछ निजारा दिखाते हैं कि यहां पर हम कैसे पानी पीने वाले हैं और बरत बच्चों के साथ वीडियो बनाने हैं तो ऐसे बच्चे को गोद में उठाके घूमना पड़ता है इसको हमारी भासा में नालू बोलते हैं नालू पीने लाइक पानी होता है और इसमें आप खाना भी बना सकते हैं नहां भी सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं तो मैंने सोचा की क्यों नहीं यहां से पानी भर लिया जाए सबसे बड़ा काम होता है और अभी देखते हैं क्लोजिंग करते हैं और मन बनता है तो यहां से निकल जाएंगे तो अभी बस यहीं सोच रहे हैं कि निकल जाते हैं यहां से कहीं आगए देखते अच्छी लोकेशन और मिलती है और अभी भूख